नमस्कार दोस्तों, Pranav's mom में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके बच्चे के full body health and mental development के लिए जो रेसिपी लेकर आए हैं वो प्रोटीन, आयरन, फाइबर, कैल्शियम से भरपूर है और डाइजेशन के लिए रेसिपी बेस्ट है। तो यदि आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। बहुत ही आसान सी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पर हमें दो इंग्रेडिएंट लिए हैं, जिसमें पहला है रागी। ये एक मिलेट है। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि रागी क्या होता है, तो रागी जो है एक प्रकार का मोटा अनाज होता है। और यहाँ पर हमने लिए मूंग की दाल, जो धुली हुई मूंग की दाल होती है वो ले लिए। इन दोनों को मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। तो दोनों इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से धोकर और भिगोकर तीन से चार घंटे के लिए रख देते हैं और उसके बाद हम इनका यूज़ करेंगे। तो दाल जो है हमारी अच्छे से गल चुकी है और उसके बाद हमने यहाँ पर लिया है एक टमाटर। तो टमाटर को आपको बेसिकली या तो छोटे-छोटे टुकड़ों में चॉप कर लेना है या फिर आपका बच्चा छोटा है तो मैं सजेस्ट करूँगी कि इस तरीके से या तो आप ग्रेटर से ग्रेट कर लीजिए या फिर मिक्सर ग्राइंडर में भी इसको ग्राइंड कर सकते हैं। तो इस तरीके से यदि ग्रेट करते हैं तो फटाफट से ग्रेट हो जाता है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है और बहुत ही बढ़िया तरीके से ग्रेट होता है जिसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आसानी से ग्रेट होता है और मिक्सर का भी कोई झंझट इसमें नहीं है। तो ऐसे आप ग्रेट कर लीजिए या फिर आप मिक्सर में भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हमने तीनों इंग्रेडिएंट को तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम एक कुकर लेंगे और कुकर को गैस पर गर्म होने के लिए रख देंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर घी। तो एक बड़ा चम्मच भरकर घी डाल लेना है। उसके बाद घी के गर्म होने पर उसमें डालेंगे हम जीरा। जीरे के तड़कने पर थोड़ी सी हींग का यूज़ करेंगे और हमारा जो टमाटर का पेस्ट हमने बनाकर तैयार किया है उसे ऐड कर देंगे। यदि आप बारीक टमाटर काट कर यूज़ कर रहे हैं तो इस तरीके से आप क्या कीजिएगा कि उसे अच्छे तरीके से मैश होने तक के पका लेना। तो यहाँ पर हमने टमाटर को थोड़ा सा पकने देंगे और उसके बाद उसमें उसमें अगले इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। अब यहाँ पर हम ऐड कर देते हैं हमारी रागी को भी। तो हमारे टमाटर पक गए हैं, उसके बाद रागी ऐड कर देंगे और रागी डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्स करना ना भूलें। अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे हमारी दाल। दाल को भी ऐड करने के बाद हम यहाँ पर इसे अच्छे तरीके से मिक्स ज़रूर करेंगे, क्योंकि जो हमारा आ, सारे इंग्रेडिएंट है ना वो अभी ड्राई है तो ये इसमें लगने का डर होता है कि ये जो तली में चिपक ना जाए, इसीलिए अच्छे तरीके से इन्हें मिक्स करते हुए ही पकाएं। तो अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे थोड़े से मसाले, जिसमें सबसे पहले जाएगा नमक, फिर हमने डाली है थोड़ी सी हल्दी, उसके बाद डाला है काली मिर्च का पाउडर, जीरा पाउडर। भुने हुए जीरे को आप अच्छे से ग्राइंडर में ग्राइंड करके रख लें, उसे उसी का जीरा पाउडर मैंने भी बनाकर रखा हुआ है। सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे पानी। तो यहाँ पे हाफ ग्लास ऑफ वाटर मैंने ऐड किया है। यदि आप कंसिस्टेंसी पतली करनी चाहें तो थोड़ा सा पानी और भी बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ पे अच्छे से सभी को चलाने के बाद गैस ढक्कन जो है कुकर का उसको बंद कर देना है और पाँच से छः सीटी लेना है आपको, क्योंकि रागी को पकने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लग जाता है। तो अच्छे से हमने पाँच से छः सीटी ले ली है, इसको अच्छे से मैश कर देंगे। आप चाहें तो मिक्सर ग्राइंडर में भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो मैं यूँ ही मैश कर देती हूँ ताकि जो बच्चा है सारी चीज़ों का स्वाद लेना शुरू से ही सीख जाए। तो यहाँ पर हमारी जो रेसिपी है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। आप उसको हल्का गर्म होने पर सर्व कीजिए, उसमें थोड़ा सा घी से उसको गार्निश कीजिए और बच्चे को ज़रूर खिलाइए। यदि आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। तो इस रेसिपी को आप बच्चों को ज़रूर खिलाएं और कमेंट सेक्शन में हमारे साथ ज़रूर शेयर करें कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, stay safe, stay healthy and keep watching. Bye bye.